हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? आपका स्वागत है NEET X चैनल पे। मैं Raghav, master teacher at Vedantu, आप सब लोगों का स्वागत करता हूं। तो बच्चों, अभी हम गरज सीरीज में क्लास ट्वेल्थ के लिए गरज सीरीज में हम कर रहे हैं कोऑर्डिनेशन कंपाउंड। तो कोऑर्डिनेशन कंपाउंड में आज हम लेक्चर नंबर थ्री करेंगे स्टार्ट। तो लेक्चर नंबर थ्री में हमें क्या पढ़ना है आज बेसिकली अगर हम उसकी बात करें तो आज बड़े छोटे छोटे दो टॉपिक हम पढ़ेंगे। एक हम पढ़ेंगे Werner's Theory और एक हम पढ़ेंगे इफेक्टिव एटॉमिक नंबर। बेसिकली बच्चों, इस चैप्टर के अंदर हमें चार थ्योरी पढ़नी होती है, एक Werner's Theory, एक इफेक्टिव एटॉमिक नंबर, एक वैलेंस बॉन्ड थ्योरी और एक क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग थ्योरी या क्रिस्टल फील्ड थ्योरी। तो इन चार थ्योरी में से दो थ्योरी जो छोटी छोटी हैं, जो मतलब बहुत ज्यादा बड़ी थ्योरी नहीं है, उनको आज हम एक साथ पढ़ लेते हैं। फिर then VBT को हम पढ़ेंगे और देन हम क्रिस्टल फील्ड थ्योरी को पढ़ेंगे। तो बेसिकली हमें क्लास ट्वेल्थ में चार थ्योरी पढ़नी होती है। चार थ्योरी में से आज हम दो थ्योरी पढ़ते हैं और उन दो थ्योरी का क्या नाम है, एक है werner theory और एक Sidgwick effective atomic number theory या फिर रूल्स। तो बेसिकली बच्चों, अगर मैं बात करता हूं werner theory की, मतलब werner theory क्या है और कैसे क्या होना है इसमें अगर हम बात करते हैं, तो इसे स्टार्ट करने से पहले werner theory समझ लीजिए सबसे पहली कोऑर्डिनेशन कंपाउंड के अंदर या कोऑर्डिनेशन कंपाउंड से रिलेटेड एक थ्योरी है। मतलब वर्नर्स नाम के एक साइंटिस्ट थे, इन्होंने 1800 समथिंग में मतलब इनका रिसर्च वर्क है, इन्होंने कुछ एक्सपेरिमेंट्स किए, उन एक्सपेरिमेंट्स को ऑब्जर्व किया और उस ऑब्जर्वेशन के बाद कुछ कंक्लूजन निकाल के दिए। ये थ्योरी उस टाइम के हिसाब से परफेक्ट थी, बट बाद में इस थ्योरी में काफी चेंजेस हुए। मतलब इस थ्योरी में नहीं, पर्टिकुलर जो इन्होंने अपने पोस्टुलेट्स दिए थे वो बाद में मतलब बदल, उसमें कुछ हमने मतलब अदर साइंटिस्ट ने उसमें चेंजेस करे। तो बेसिकली इन्होंने क्या बताया था उस समय के हिसाब से जो डेटा था, इन्होंने क्या बताया था हमें वो पढ़ना है पहले। तो इन्होंने कुछ पोस्टुलेट्स बताए थे, कुछ ऐसे एक्सपेरिमेंट्स। पहले हम इनके पोस्टुलेट्स को पढ़ लेंगे, फिर हम उनके एक्सपेरिमेंट्स के बारे में बात करेंगे। अगर मैं पोस्टुलेट्स की बात करता हूं तो इन्होंने हमें कुल मिला के बेसिकली मतलब देखो पोस्टुलेट्स क्या है, अलग अलग बुक्स में अलग अलग तरीके से लिखे हुए दिखते हैं। तो उनका कंक्लूजन मैं एज ए पॉइंट वाइज सारे मैंने पॉइंट वाइज अलग अलग कर दिए। तो सबसे पहला यह है coordination compounds metals, in coordination compounds metal shows two type of valency या लिंकेज, प्राइमरी और सेकेंडरी। बेसिकली हमारे पास जो कोऑर्डिनेशन कंपाउंड है, लास्ट क्लास में मेरा डिस्कशन हो चुका है कि भाई कोऑर्डिनेशन कंपाउंड के अंदर क्या होता है, एक सेंट्रल मेटल एटम होता है, उसके चारों तरफ लिगेंड्स होते हैं और एक स्फीयर के अंदर हम उसे मतलब कोऑर्डिनेट एक मतलब स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर उसे हम रिप्रेजेंट करते हैं और स्क्वायर ब्रैकेट वाला जो पार्ट होता है that is known as a coordination sphere.
तो जो मेटल है उसके पास दो टाइप की वैलेंसी होती है, ऐसा वर्नर्स ने बोला था, एक प्राइमरी और दूसरी सेकेंडरी। चलिए प्राइमरी वैलेंसी कौन सी होती है? Primary valency is normally ionizable and are satisfy negative ions. उन्होंने बोला था कि जो कोऑर्डिनेशन स्फीयर मींस ऐसी वैलेंसी जो आयोनाइज हो सकती है, और जनरली उस टाइम के हिसाब से, बाद में ये मतलब प्राइमरी वैलेंसी या फिर जो आयोनाइजेबल वैलेंसी है वो कैटायन भी हो सकती है, उस टाइम के हिसाब से जो आयोनाइजेबल पार्ट था वो निगेटिव आयन था, यानी कि इन्होंने बोला normally satisfied the negative ion. किससे सेटिस्फाई हो रहा है? निगेटिव आयन से सेटिस्फाई हो रहा है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं। The secondary valency is non ionizable, mean जो कोऑर्डिनेशन स्फीयर के अंदर पार्ट था, जो लिगेंड्स की तरह बिहेव कर रहा था, जो मेटल को डायरेक्ट कोऑर्डिनेट बॉन्ड बना रहा था, उन्होंने बोला कि सेकेंडरी वैलेंसी एक ऐसा पार्ट है उसका जो आयोनाइज नहीं हो सकता। The secondary valency is non-ionizable. These are satisfy neutral molecules और नेगेटिव आयन। ये जो सेटिस्फाई मतलब इसमें कौन रोल प्ले करता है, या तो हमारे पास नेगेटिव आयन प्ले करेंगे या फिर न्यूट्रल पार्ट प्ले करेंगे। ठीक है, इन्होंने इतना बोला। The secondary valency is equal to the coordination number. जो सेकेंडरी वैलेंसी था वही कोऑर्डिनेशन नंबर, और कोऑर्डिनेशन नंबर मैं आपको बता चुका हूं कोऑर्डिनेशन नंबर क्या है, एक सेंट्रल एटम की प्रॉपर्टी है, मींस सेंट्रल एटम कितने कोऑर्डिनेट बॉन्ड बना रहा है लिगेंड्स के साथ, this is known as a coordination number. तो secondary valency is equal to the coordination number and is fixed for a metal, किसी एक मेटल के लिए फिक्स्ड होगा। जैसे कि फॉर एग्जांपल हमने एक एग्जांपल लिया C O C L N S three whole five two plus और सी एल माइनस, तो ये वाला पार्ट जो है this is the primary valency. इसके अंदर मेटल, मेटल हमारे पास कितने उससे बना रहा है लिगेंड से, एक Cl से और पांच अमोनिया से कनेक्टेड है, तो सेकेंडरी वैलेंसी कितनी हो गई सिक्स, because फाइव अमोनिया और एक Cl एटम कनेक्टेड है इसमें। क्लियर, ये पॉइंट क्लियर हो गया होगा उम्मीद करता हूं। इसमें कुछ नहीं है, पहला एटम हैविंग टू वैलेंसी, कौन सी, प्राइमरी और सेकेंडरी। प्राइमरी किससे सेटिस्फाइड होती है, एनायन से। सेकेंडरी किससे सेटिस्फाइड होंगी, वो anion as well as neutral atom से सेटिस्फाई होंगी। प्राइमरी आयोनाइजेबल है, सेकेंडरी नॉन आयोनाइजेबल है। ये पॉइंट क्लियर हो गया। चलिए कम टू द नेक्स्ट वाले पोस्टुलेट्स में, primary valency is shown by dotted line. ये मैंने एज ए एक्स्ट्रा पॉइंट में ऐड कर दिया है। जब हम इसको रिप्रेजेंट करते हैं, जब नोटबुक पर रिप्रेजेंट करेंगे तो उसे डॉटेड लाइन से like this, like this, like this.
Secondary valency is shown by thick line. ये जो थिक लाइन है, ये जो थिक लाइन है, ये हमारे पास क्या है, सेकेंडरी वैलेंसी के लिए शो कर। अब हमने कई बार देखा, जब हमें वर्नर्स ने बताया, मतलब वर्नर्स की थ्योरी के अकॉर्डिंग ऐसे कई आयन थे जो secondary as well as primary valency दोनों सेटिस्फाई कर रहे थे, तो उसको कैसे रिप्रेजेंट किया जाए। तो उसके लिए उन्होंने बताया कि अगर ऐसा केस आ जाएगा तो उसको dotted as well as thick line दोनों तरीके से आप रिप्रेजेंट करेंगे। तो यही बोला है negative ion may often so show a dual behaviour that is, that is it may satisfy both primary and secondary valency. अगर वो ऐसा कर रहा होगा, dual dual behaviour represented by both thick and dotted line. As a representation के तरीके को मैंने यहां पर बात करी है, यहां पर पॉइंट क्लियर हो गया। एज ए रिप्रेजेंटेशन के मेथड को यहां पे बात करी है। ये एक एग्जांपल मैंने दिखाई दिया आपको, आपको इस तरीके से हमें रिप्रेजेंट करके दिखाना है। उम्मीद करता हूं ये पॉइंट आपको क्लियर हो गया होगा। ठीक है, come to the next one. अगर हम चलते हैं next, the ions group bounds by a secondary linkage. देखो अगर हमारे पास उन्होंने बोला कि हर मॉलिक्यूल का कोई शेप, कोई ज्योमेट्री होती है, तो ज्योमेट्री एंड शेप जो डिसाइड करता है वो डिसाइडिंग फैक्टर है सेकेंडरी वैलेंसी, यानी कि जो लिगेंड के इनसाइड वाला पार्ट है वो इनसाइड वाला पार्ट डिसाइड करेगा कि इसकी ज्योमेट्री एंड शेप क्या है। उस समय के हिसाब से जो स्पेशल अरेंजमेंट के हिसाब से वर्नर्स ने जो ऑब्जर्व मतलब, मतलब जो ऑब्जर्व स्ट्रक्चर की, मतलब स्ट्रक्चर जो ऑब्जर्व किए उन्होंने कौन कौन से करे, अभी मैं इस पर डिस्कशन करता हूं। The ions group bound by the secondary linkage to the metal have characteristic spatial arrangement. Spatial, spatial means आस, हवा में, हवा में क्या अरेंजमेंट है, स्पेशल मींस खास वाला नहीं भाई, वो मेरे लिए स्पेशल पर्सन है, नहीं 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 वो वाला नहीं, स्पेशियल स्पेस में क्या अरेंजमेंट है उससे रिलेटेड यहां पर बात है। Spatial arrangement corresponding to different coordination number, अलग अलग कोऑर्डिनेशन नंबर पे अलग अलग स्पेशियल अरेंजमेंट होगा, उसके बेसिस पर अलग अलग ज्योमेट्री होगी। So more common shape of coordination compound is हमारे पास octahedral, tetrahedral and square planar. ये तीनों के बारे में हमें इस चैप्टर में पढ़ना है। यही बेसिकली यही तीन हमारे चैप्टर में रहेंगी। कौन कौन सी बच्चों रहेगी? एक हमारे पास ऑक्टाहेड्रल रहेगा, टेट्राहेड्रल रहेगा और स्क्वायर प्लेनर रहेगा। इन्हीं तीन के बारे में हमें इस चैप्टर के अंदर पढ़ना है। चलिए बच्चे अगर हम आगे बढ़ते हैं तो इनका एक्सपेरिमेंट क्या था, वर्नर्स ने भाई साहब पोस्टुलेट्स किस बेसिस पर दिए थे, हमें यह बात करनी। वर्नर्स ने एक्सपेरिमेंट परफॉर्म किए थे और उन्होंने बताया था कि अगर हम, जैसे कि मान लो उन्होंने कॉम्प्लेक्स लिए डिफरेंट डिफरेंट कंपोजिशन के, और उन डिफरेंट डिफरेंट कंपोजिशन के कंपाउंड उन्हें अभी पता नहीं, उन्होंने ऐसे करके डिफरेंट डिफरेंट येलो कलर का कंपाउंड लिया, पर्पल लिया, ग्रीन लिया, वायलेट लिया।
ऐसे डिफरेंट डिफरेंट कंपाउंड लिए और उन्होंने उसकी AgCl से रिएक्शन कराई। और जब AgCl से रिएक्शन कराई, उन्होंने क्या करा, उन्होंने सपोज इट हमारे पास फॉर लेट से कि इस वाले एग्जांपल की रिएक्शन कराता हूं, उन्होंने 3 मोल AgCl का प्रेसिपिटेशन पाया। लेट सपोज अगर मैं एग्जांपल देखता हूं तो मैंने बोला कि COCl3, COCl3 dot six N H three, इसकी रिएक्शन जब उन्होंने एक्सेस AgCl से करा दिया, सॉरी AgNO3 से करा दी रिएक्शन, AgNO3, AgNO3 से रिएक्शन कराई तो उन्हें जो भी मिला उसमें 3 AgCl मिल गया प्लस एक्स्ट्रा सामान जो भी हमारे पास मिलेगा। तो उन्होंने देखा क्या, अभी मैं वो भी लिख दूंगा, डोंट वरी, अभी मैं वो भी लिखता हूं। तो हमारे पास उन्होंने बोला कि इसका जो स्ट्रक्चर रहा होगा, पॉसिबल, पॉसिबल स्ट्रक्चर क्या रहा होगा, CO6 नहीं, CONH3 whole bracket then Cl3, मतलब ये तीनों Cl जो है वो आयोनाइज हुए होंगे। जब आयोनाइज हुए होंगे तो ये Ag के साथ रिएक्शन करके गए होंगे और इन्होंने क्या बनाया होगा, थ्राइस AgCl, और ये AgNO3 मैं एरो के ऊपर लिख देता हूं, और प्लस साथ में हमारे पास क्या बन के आया होगा, CONH3 whole six और ब्रैकेट क्लोज हमारे पास क्या आ जाएगा, three plus plus NO3 minus, ये आयंस हमारे पास बच जाएंगे। बेसिकली इस आयन के प्रेसिपिटेशन से हमें पता चला इस कॉम्प्लेक्स का स्ट्रक्चर क्या है। चलो अब मैं ना सबके स्ट्रक्चर यहीं पर लिखकर आपको दिखा भी देता हूं। मैं आपको यहां पर अगर सबके स्ट्रक्चर लिख के दिखाऊं तो इसका क्या होगा, इसका होगा CO N H three whole six bracket close और सी एल थ्री, यानी कि ये जो तीन Cl थे वही AgCl के साथ जाके, मतलब Ag के साथ जाके प्रेसिपिटेट हो गए। अगर मैं इसकी बात करता हूं तो ये आएगा CO ब्रैकेट में NH3 whole five Cl और ब्रैकेट क्लोज और Cl2, दो Cl, दो Cl जो बाहर वाले हैं। अच्छा, इन दोनों के स्ट्रक्चर की बात करता हूं तो दोनों का स्ट्रक्चर सिमिलर रहेगा और ये रहेगा CONH3 whole four और ब्रैकेट क्लोज, और ब्रैकेट क्लोज के बाहर आएगा नहीं, अभी ब्रैकेट क्लोज नहीं, uh, that should be the minus minus that is a C और Cl2 ब्रैकेट क्लोज बाहर Cl। अच्छा, ये दोनों का स्ट्रक्चर सेम है।
तो यार कलर अलग अलग क्यों नजर आ रहे हैं भाई, ये ग्रीन कलर का, ये वॉयलेट कलर का, ऐसा क्या हो रहा है भाई इसमें? तो एक टर्म आता है आइसोमेरिज्म। एक्चुअली ये जो कंपाउंड है ये आइसोमेरिज्म शो करता है, एक हमारे पास सिस होता है, दूसरा ट्रांस होता है, उसकी वजह से फर्क आता है। बट दोनों केस में एक Cl बाहर होगा कंपाउंड के, मतलब स्क्वायर ब्रैकेट के, तो एक Cl बाहर होने की वजह से एक ही मोल AgCl मिलेगा। समझ में आ गया इन दोनों कंपाउंड का स्ट्रक्चर क्या पॉसिबल है? तो इन दोनों कंपाउंड का स्ट्रक्चर जो पॉसिबल है वो ये है, बट आइसोमेरिज्म डिफरेंट होने की वजह से इनका स्ट्रक्चर अलग-अलग होगा। वो हम बाद में बात करेंगे, वो हम बात करेंगे वीबीटी या फिर जब आइसोमेरिज्म का ही नहीं, हम बेसिकली उसे आइसोमेरिज्म में ही बात करेंगे। चलिए ये पॉइंट आपको क्लियर हो गया। ये एक्सपेरिमेंट से हमें पता चला, उन्होंने बताया कि भैया कितने AgCl का प्रेसिपिटेशन हो रहा है, उस बेसिस पे उसका स्ट्रक्चर डिसाइड हो रहा है। चलिए कम टू द नेक्स्ट, और क्या एक्सपेरिमेंट उन्होंने परफॉर्म किया? उन्होंने परफॉर्म किया जब ये कंपाउंड उन्होंने यूज किया तो इलेक्ट्रोलाइट, यानी कि जो भाई आपको ये पता है कि सॉल्ट वाटर अगर किसी मतलब किसी वाटर में अगर आप सॉल्ट डिसॉल्व करते हैं तो उसमें इलेक्ट्रिसिटी पास हो सकती है। प्योर वाटर में इलेक्ट्रिसिटी पास नहीं हो सकती है, सॉल्ट होना जरूरी है। यानी कि ऐसे ions which can carry the charge, यानी बेसिकली अगर वो मतलब कोई मॉलिक्यूल वाटर में डिसॉल्व होने पर अगर वो आयोनाइज हो जा रहा है तो it can carry the electricity या फिर it can conduct the electricity. अब उन्होंने जब देखा कि इसमें इलेक्ट्रिसिटी सबसे ज्यादा कंडक्ट हो रही है, देन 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 मतलब इन दोनों में सेम, सॉरी भाई, इसमें देखा उन्होंने चार आयन इलेक्ट्रोलाइट हो गए, इसमें तीन हुए, इसमें दो हुए, इसमें भी दो हुए। उन्होंने रेशियो का हिसाब लगाया, भैया अगर ऐसा कंपाउंड डाल रहा हूं तो तीन, ऐसा डाल रहा हूं तो मतलब सॉरी चार तीन दो दो, ऐसा क्या हुआ? उन्होंने देखा कि भैया जब हमारे पास उन्हें वाटर में डिसॉल्व कर रहे हैं तो ये तीन Cl माइनस आयन दे रहा है और एक ये वाला आयन दे रहा है, तो इसलिए वन इज टू थ्री के इलेक्ट्रोलिसिस में हमारे पास इलेक्ट्रोलाइट डिसॉल्व हो रहे हैं और ये वाला वन और थ्री यानी कि चार इलेक्ट्रोलाइट डिसॉल्व हो रहे हैं, तो हमारे पास एक कैटायन और तीन एनायन, एक कैटायन दो एनायन, एक कैटायन एक एनायन, एक कैटायन एक एनायन। तो ऐसे कुछ एक्सपेरिमेंट उन्होंने परफॉर्म करे और उन एक्सपेरिमेंट के बेसिस पर अपने कंक्लूजन दिए और उस समय के हिसाब से बेस्ट कंक्लूजन उन्होंने दे दिए। पॉइंट समझ में आ गया? अब इससे आपका क्वेश्चन ये आएगा, सर इससे क्वेश्चन कैसे बनेंगे? आइए क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। इस थ्योरी से पहले, क्वेश्चन से पहले हम एक टेबल प्रिपेयर करते हैं, क्योंकि हमारे एग्जाम में भाई एग्जाम में आएगा तो इस टाइप के क्वेश्चंस, यानी कि जो टेबल हमारे लिए जिस नॉलेज या जिन, जिस इंफॉर्मेशन से हम ये टेबल प्रिपेयर कर रहे हैं उसी इंफॉर्मेशन से हमारे पास एग्जाम में क्वेश्चन आएगा। तो ये टेबल में क्या है कि अगर हमारे पास ये कॉम्प्लेक्स है तो इसका मॉडर्न, मॉडर्न नोटेशन क्या आ जाएगा, that is a CO और NH3 whole six bracket close और Cl3। आयोनाइजेशन की बात करूंगा तो CO N H whole three whole six, this is a plus charge और plus three C L minus. Secondary valency इसमें कौन सेटिस्फाई कर रहा है? सेकेंडरी वैलेंसी सेटिस्फाई कर रहे हैं six ammonia, six ammonia molecule इसमें सेकेंडरी वैलेंसी सेटिस्फाई कर रहे हैं। प्राइमरी वैलेंसी इसमें कौन सेटिस्फाई कर रहा है? प्राइमरी वैलेंसी सेटिस्फाई कर रहे हैं three C L minus ion. चलिए एक इंफॉर्मेशन हो गई, इसको रिप्रेजेंट करते हैं। कैसे रिप्रेजेंट करेंगे? अगर मैं इसको रिप्रेजेंट करूं तो C O N S three whole five C L whole five bracket close और C L two. Secondary valency कौन सेटिस्फाई कर रहा है? C O N H three whole five और C L bracket close. Yes, how much charge should be there? अब बाहर की साइड दो सी एल है तो it should be two plus और प्लस दो सी एल माइनस है। यस, सेकेंडरी वैलेंसी कौन सेटिस्फाई कर रहा है? फाइव अमोनिया है और वन सी एल माइनस है, वन सी एल माइनस है। राइट now कौन valency primary? Primary valency three C L minus ही सेटिस्फाई कर रहे हैं। Out of these one satisfied both या one satisfying both, one Cl satisfy both primary as well as, as well as secondary. Point clear हो गया? Right now come to the next one. हमारे पास अगर कम नेक्स्ट की बात करते हैं, आपको दिखाई दे रहा होगा तो इसको लिखेंगे CO। अगर हम इसको लिखते हैं यस CO, now next आता है NH3 NH4 Cl2 bracket close Cl। Yes, ionization, ionization पे क्या आएगा? CO NH3 और नेक्स्ट आता है फोर Cl2 और that is the plus Cl, this is the plus और Cl minus. अच्छा, now next हमारे पास आएगा this is the five four N H three and two C L minus. अच्छा, सेकेंडरी प्राइमरी वैलेंसी सेटिस्फाई हो रहे हैं थ्री सी एल माइनस से। Where two satisfy both, where two satisfy, two satisfy both, two, two Cl minus satisfy, satisfy both आज इसमें काफी प्रॉब्लम आ रही है। Two C L minus satisfy both primary and secondary, primary and secondary. चलिए नेक्स्ट लास्ट भी कंप्लीट कर लेते हैं। अगर हम लास्ट को कंप्लीट करते हैं तो it is represented as C O N H three C L three bracket close. इसमें कोई आयनाइजेशन नहीं होगा तो इसमें आयनाइजेशन एज इट इज रहने देना है। सेकेंडरी वैलेंसी थ्री अमोनिया है और थ्री सी एल माइनस है। Primary all three minus, all three C L minus will be satisfy both, satisfy both primary and secondary. तो बच्चों जो केवल प्राइमरी शो करती है वही आयोनाइजेबल है, ये ध्यान रखना है आपको। वर्नर्स के हिसाब से जो वैलेंसी केवल और केवल प्राइमरी सेटिस्फाई करेगी वही आयोनाइजेबल है, ये थोड़ा सा ध्यान रखना है आपको, क्योंकि क्वेश्चंस इसी बेसिस पे बनने हैं। चलो क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। Which of the following has minimum number molar electrical conductivity? सबसे कम आयन, सबसे कम मोलर कंडक्टिविटी। चलो इसकी बात करता हूं मैं नेक्स्ट। अगर मैं इसको लिखूंगा तो क्या लिख सकता हूं? सीओ। देखो आपको छह वैलेंसी पूरी करनी होती है कोऑर्डिनेशन, क्योंकि उन्होंने छह के हिसाब से बात करी थी, तो N H three whole four और कितने सी एल लेकर आऊंगा? तीन, दो, सी एल टू, एक आएगा बाहर, तो यानी कि यह आएगा प्लस और plus two C L minus. अगर मैं इसको लिखता हूं तो क्या लिखूंगा? Yes, C O N H three, N H three whole four, नहीं होल फाइव, होल फाइव, और ये आएगा सी एल, एक सी एल अंदर, और ये that should be the two plus, not ऊपर। ये आएगा हमारे पास कितने सी एल बाहर आ जाएंगे, ये आएंगे। अच्छा बच्चों ऊपर गड़बड़ हो गई, ऊपर हमने पहले से ही लिखा था सी एल और ब्रैकेट दो सी एल इनसाइड जाएंगे, दो और प्लस और प्लस सी एल माइनस। अच्छा नीचे की साइड पर two plus plus two C L minus. Okay now अगर हम बात करते हैं तो इसके अंदर आएगा बच्चों C O N H three whole five और नहीं होल सिक्स सी एल। अगर हमने बात करी सी एल, यस यस जल्दी बताइए, ब्रैकेट क्लोज, और ये चीज हमने क्या लिख दी यहां पर, three plus plus three C L minus. अगर मैं इसकी बात करूं तो C O N H three whole three C L three bracket close, यानी इसके अंदर तो कोई आयंस है ही नहीं, बस एक यही मॉलिक्यूल है पूरा पूरा। तो सबसे मिनिमम मोलर कंडक्टिविटी किसकी रहेगी, इस वाले सॉल्यूशन की। आइए क्रॉस चेक करते हैं आंसर को जरा। अगर हम क्रॉस चेक करते हैं, yes the right answer is D. Clear हो गया सबको? Now come to the next one. In a complex, the correct statement, primary valency is ionizable. Yes, the primary valency is ionizable. The primary valency is non-ionizable, नहीं. Secondary valency is ionizable, नहीं. All of these, नहीं. So what should be the right answer? First one. चलिए, yes, the first one is the right answer. Come to the next. बस अभी हमारी पहला जो हमारे पास क्वेश्चन थे, मतलब पहली थ्योरी जो थी वो हमारे पास एंड हो गई। अब हमारे पास नेक्स्ट आती है सिडविक इफेक्टिव एटॉमिक नंबर। इन्होंने क्या बताया कि ऐसे कोऑर्डिनेशन कंपाउंड जिनका मतलब इलेक्ट्रॉन का सम, वैलेंस इलेक्ट्रॉन का सम या फिर ओवरऑल इलेक्ट्रॉन का सम अगर हम निकालते हैं, अगर वो नियरेस्ट नोबेल गैस के आसपास आ, नियरेस्ट नोबेल गैस को सेटिस्फाई करता है, आसपास नहीं, नियरेस्ट नोबेल गैस को सेटिस्फाई करता है, तो वो कंपाउंड ज्यादा स्टेबल है। इन्होंने ये ऑब्जर्व किया, इन्होंने एक थ्योरी दी, तो हम इसको पढ़ते हैं। E A N signifies, signifies the number of electrons available around a central atom within a complex including the electron accepted from electron ligands. Means उन्होंने बोला किसी सेंट्रल एटम के चारों तरफ जितने इलेक्ट्रॉन हैं उसे इफेक्टिव एटॉमिक नंबर बोला गया। अगर वो इफेक्टिव एटॉमिक नंबर किसी नोबेल गैस के बराबर हो जाएगा तो वो इलेक्ट-, वो मॉलिक्यूल या वो मॉलिक्यूल वो कॉम्प्लेक्स ज्यादा स्टेबल होगा। चलिए आइए क्वेश्चन एक्चुअली एग्जाम में क्या आएगा इससे। इससे एग्जाम में क्वेश्चन आएगा कि टिपिकली फाइंड द कौन सा molecule effective atomic number follow कर रहा है, बस इतना ही आएगा एग्जाम में हमारे पास। चलिए इसको निकालने का एक तरीका होता है, E A N, E A N is equal to atomic number of the central atom, atomic number of central atom. चलो हमने लिख लिया central atom Z minus, minus क्या, oxidation state of central atom, oxidation state of central atom और plus total number of electron donated by ligand, total number of electron, total number of electron donated by ligand. आप ये तीन चीजें देख लीजिए, अगर आपको ये तीन चीजें समझ में आ गई। अब उसमें एक छोटा सा नोट, अगर NO, ये नोट नजर आ रहा है, यस नजर आ रहा है, NO is considered as a 3 electron donor, इसको इंपॉर्टेंट में लिख लीजिएगा। किसमें? इंपॉर्टेंट में। अगर कहीं पर NO आ जाए तो उसे समझ लेना 3 इलेक्ट्रॉन डोनर है। चलिए बच्चे हम बात करते हैं, अगर हम इस, इस मॉलिक्यूल की बात करते हैं, भाई हमने फॉर्मूला लिखा, हमारे पास एक एग्जांपल आया F E C N whole six three minus. चलिए बात करते हैं, सबसे पहले साइड में मैं इसका एटॉमिक, मैं इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट निकालना बता देता हूं। मैंने ऑक्सीडेशन स्टेट कैसे निकाली, अगर मैं मानता हूं x C N minus one होता है, क्या होता है, सी एन माइनस वन होता है, अगर माइनस वन है तो x minus six is equal to minus three, तो x is equal to plus three. चलिए इफेक्टिव एटॉमिक नंबर, आयरन का एटॉमिक नंबर कितना हो गया 26। चलिए सी एन, अच्छा oxidation state minus oxidation state is a plus three, तो थ्री। सी एन, एक सी एन डोनेट करता है 2 इलेक्ट्रॉन, 6 सी एन कितने इलेक्ट्रॉन डोनेट करेंगे, एक बेसिक सा रूल, यानी कि प्लस टू इंटू सिक्स, आप इसको सम करिए, 26 में से 6 गया 23, 23 में अगर हम ऐड कर देते हैं मतलब 12, तो दैट इज अ 35। एक बार कैलकुलेशन को क्रॉस चेक रखना, मैं कैलकुलेशन कर रहा हूं, कुछ अप एंड डाउन होगा तो आप अपने हिसाब से आइडेंटिफाई कर लीजिएगा। पॉइंट क्लियर हो गया? कितना आसान सा है, सिंपल, बड़ा ही प्यारा सा क्वेश्चन आता है। वो क्या आएगा एग्जाम में, क्या लिख देंगे, which follow the EAN, identify which one is having the 36 electron according to EAN। ऐसे क्वेश्चन बस आते हैं हमारे पास इसके। चलिए इसको देखते हैं, क्या EAN इसका, क्रोमियम, क्रोमियम का एटॉमिक नंबर होता है 24, तो यानी कि 24। अच्छा, इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट अगर हम निकालते हैं, देखो कार्बोनिल का हमारे पास जो सीओ ग्रुप होता है, कार्बोनिल बोलते हैं उस लिगेंड को नेम को, अगर सीओ की बात करता हूं तो वो मतलब उसके ऊपर जो चार्ज होता है वो न्यूट्रल लिगेंड है, यानी कि अगर मैंने उसकी बात करी तो X कार्बोनिल जीरो यानी plus zero is equal to क्या आ गया भाई, कुछ है ही नहीं, जीरो, तो x is equal to zero. भैया ऑक्सीडेशन स्टेट क्या हो गई, जीरो। तो 24 माइनस जीरो प्लस कार्बोनिल एक सी ओ दो इलेक्ट्रॉन डोनेट करता है। अगर दो इलेक्ट्रॉन डोनेट कर रहा है तो सोचिए सोचिए दो इलेक्ट्रॉन यानी कि सिक्स इंटू टू जोड़िए कितना हो गया, छह दूनी बारह और चौबीस छत्तीस। यस, छत्तीस किसका एटॉमिक नंबर होता है, क्रिप्टन का। अरे भैया हीना नीना और कटरीना, के आर एच ई याद कर लो भैया, एच ई नीना हीना नीना और कटरीना के आर, x ray R N रंगीन, हीना नीना और कटरीना का एक्सरे रंगीन याद कर लीजिए। समझ में आ गया? चलिए बच्चे हमारे पास अब सिडविक EAN ने क्या बताया? According to Sidgwick EAN, the complex in which EAN of the central atom equal to the atomic number of the next noble gases are found to be extra stable. मैं ऑलरेडी ये चीज बता चुका हूं कि जिसके पास effective atomic number noble gas के बराबर हो जाएगा उसके पास एक्स्ट्रा स्टेबिलिटी पाई जाएगी। चलिए, however this rule fails in many cases and works best for metal in low oxidation state and metal carbonyls. जब उन्होंने भाई साहब ये रूल बनाए थे, देखो ऐसा होता है कि भाई किसी बंदे ने कोई एक्सपेरिमेंट चेक किया, उन्होंने 100 सैंपल चेक करे तो उस 100 सैंपल में वो रूल सेटिस्फाई हुआ, पर उसी को अगर जब उस डेटा को हमने बड़े लार्ज सैंपल में चेक करने की बात करी, लाखों में करोड़ों में, तो कहीं ना कहीं वो रूल कई जगह फेल होता हुआ नजर आया। 100 में हो सकता है कि वो बहुत परफेक्टली वर्क कर गया हो, पर जब वो फेल होने लग गया तो मतलब ठीक है फेल हो रहा है, बट हमने एक चीज ऑब्जर्व करी, जब metal in low oxidation state में तो, तो परफेक्टली चल रहा है और मेटल कार्बोनिल में तो कुछ ज्यादा ही अच्छे से चल रहा है। चलिए आइए कुछ कंपाउंड इन्होंने मेटल कार्बोनिल के रख दिए, उनको एटॉमिक नंबर से हम फाइंड आउट करते हैं। आयरन, आयरन का एटॉमिक इफेक्टिव 26 प्लस सीओ वाले केस में मेटल कार्बोनिल जो होता है वो जीरो ऑक्सीडेशन स्टेट में होता है, यहां पर आ जाएगा माइनस जीरो प्लस कितने कार्बोनिल है यानी कि 5, तो five into two that is the छब्बीस प्लस दस छत्तीस, यानी कि किसके बराबर हो रहा है, 36 क्रिप्टन के बराबर हो रहा है।
चलिए इसके वाले वाले केस में देखते हैं, निकल वाले केस में तो निकल, निकल का एटॉमिक नंबर हमारे पास कितना हो गया 28, एटॉमिक ऑक्सीडेशन स्टेट 0, चार कार्बोनिल है तो plus four into two that is the thirty six. Yes, इसमें भी मिल गया हमारे पास। देखा मेटल कार्बोनिल वाले में तो बहुत आसानी से मिल रहा है। अगर हमारे पास इसमें देखते हैं तो सी आर अगर हम यहां पे निकालते हैं सी आर कार्बोनिल, अच्छा सी आर का एटॉमिक नंबर क्या होता है? सी आर का एटॉमिक नंबर होता है बच्चे 24। कितना होता है? 24, 24, और ये हो जाएगा minus zero plus six into two into six, that is the two into six यानी कि बारह और चौबीस छत्तीस आ गया। मेटल कार्बोनिल में सेटिस्फाई कर रहा है, दैट इज द 36। तो हमारे पास इसमें क्या हो जाएगा, मेटल कार्बोनिल में सेटिस्फाई हो रहा है। चलिए बात करते हैं कि कुछ ब्रिज कंपाउंड में जहां पर कार्बोनिल हमारे पास या तो ब्रिज्ड है या फिर मेटल मेटल का मेटल के बीच में बॉन्ड है। जैसे कि एक एग्जांपल हमारे पास ये है, in a compound having metal metal bond apart from the metal ligand bond. कई बार ऐसा हुआ कि जरूरी नहीं है कि सारे के सारे बॉन्ड मेटल लिगेंड के ही हों, सॉरी मेटल लिगेंड के ही हों। कई बार हमें देखने को मिला कि मेटल मेटल के बीच में भी बॉन्ड मिलता है। तब उस वाले केस में ये ई एन के लिए क्या करा जाए, तब हमारे पास bond apart from the metal ligand bond, one electron is added to each metal in EAN of the calculation for such type of bond. जैसे मान लो यहां पर ये एमएन एमएन एक एक बॉन्ड बना रहा है, तो भाई साहब इस बॉन्डिंग में एमएन ने भी एक इलेक्ट्रॉन शेयर करा, इस वाले एमएन ने भी एक इलेक्ट्रॉन शेयर करा, तो दोनों के ऑर्बिटल में आएगा ना वो बच्चों काउंट। तो मैंने क्या बोला, अगर EAN भाई एक एटम के रिस्पेक्ट में निकाला जाए तो एमएन का एटॉमिक नंबर होता है 25 minus oxidation state metal carbonyl में पहले बताया था जीरो होती है, जीरो प्लस, अच्छा पर मेटल एक दो तीन चार पांच, फाइव इंटू टू प्लस, अब एक मेटल मेटल बॉन्ड होगा तो आप उस एक मेटल मेटल बॉन्ड की वजह से एक इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा ऐड कर दोगे क्योंकि एक इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा इसके पास आया होगा, प्लस वन। जरा देखिए कितना निकल के आता है, 25 plus ten plus one that is equal to thirty six electron. कितना आया, that is equal to thirty six electron, thirty six electron. Now come to the next one, EAN for bridged carbonyl. अगर ब्रिजिंग वाले पोर्शन में आ जाए, एक कंपाउंड लेता हूं मैं, मैंने एक कंपाउंड लिया, एक example F E three C O whole twelve. अगर मैं इसके स्ट्रक्चर की बात करता हूं तो इसका स्ट्रक्चर कुछ ऐसे आता है बच्चों, F E, F E, F E और एफ ई। इस पर एक एफ ई ऐसे होता है, इस पर एक कंपाउंड ऐसे आएगा, इस पर एक कंपाउंड ऐसे आएगा, तीन आ गए। अब हमारे पास बचता है नौ, एक सीओ, एक सीओ और एक सीओ, ऐसे ही एक सीओ, वन सीओ, वन सीओ, एक दो तीन, सीओ सीओ सीओ। चलिए बच्चे, ये स्ट्रक्चर बना, हमने एक एफई एटम के लिए निकालना है। एटॉमिक नंबर 26, मैंने पहले बोला था ऑक्सीडेशन स्टेट आती नहीं है इसमें मेटल कार्बोनिल वाले में, जब तक कोई और अदर लिगेंड ना आए। जीरो प्लस, अच्छा एक एफई पे how many, how many pure CO जिस पर केवल इसी से कनेक्टेड है, तो थ्री इंटू टू प्लस, अच्छा इस पर ऐसे कितने सीओ हैं जो ब्रिजिंग का काम कर रहे हैं। एक सीओ की वजह से इलेक्ट्रॉन इधर से आएगा, एक इलेक्ट्रॉन इधर से आएगा। भाई एक सीओ दो ही इलेक्ट्रॉन तो दे सकता है, वो एक इसको देगा एक उसको देगा, तो यानी कि टू इंटू वन, ये किससे आया है, ब्रिज वाले पार्ट से, from bridge, bridge B R I D G E, bridge CO, plus how many metal metal bond this Fe form, एक और दो, तो यानी कि two into one from metal metal bond, from metal metal bond. अगर ऐसा हो जाए, अब जरा एक बार एडिंग करो, सबमिशन करो, ई ए एन, अगर सबमिशन करते हैं तो कितना आता है, 26 प्लस 6 प्लस 2 प्लस 2, कुल मिला के 36 आ गया या नहीं आ गया। लगभग जितने मेटल कार्बोनिल कंपाउंड मिल जाएं, आप ये मान के चलना लगभग सारे के सारे हमारे पास ई ए एन को फॉलो करेंगे। चलिए क्या हुआ, अब हम क्वेश्चन करते हैं। भाई हमारे पास पहला कंपाउंड आया, इन्होंने ये बोला कि एक्सप्लेन करो कि ये एक रिड्यूसिंग एजेंट है। पहली बात तो what is a reducing agent? Reducing agent वो होता है which oxidize, which reduce other, which reduce other and oxidize, oxidize itself, and oxidize itself. अच्छा, ऑक्सीडाइज इटसेल्फ है तो ऑक्सीडेशन क्या होता है बच्चे? ऑक्सीडेशन क्या होता है? लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है या नहीं होता है? बिल्कुल होता है। चलो बिल्कुल होता है बेटा। पहले पार्ट की तरफ हमारे पास कंपाउंड है M N C O whole six, यानी कि एम एन एटॉमिक नंबर 25, ई एन निकालते हैं।
25 प्लस वही ऑक्सीडेशन स्टेट तो बात ही नहीं करनी यार, प्लस सिक्स इंटू टू कितना निकल के आएगा, 25 और प्लस कितना हो गया, छह दूनी बारह, थर्टी सेवन। इसके पास थर्टी सेवन इलेक्ट्रॉन है। It can lose an electron to get electronic configuration as a krypton. तो हमारे पास एक इलेक्ट्रॉन ये लूज कर देगा और क्रिप्टन के इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन में कन्वर्ट हो जाएगा। तो yes it can lose, yes it can lose, lose one electron to get noble gas electronic configuration. क्या कर लेगा, electronic configuration. Yes, this statement is the right statement. चलिए क्या हम बात करते हैं अब जनरली, अब सीधे ऑक्सीडाइजिंग एजेंट मींस उसका उल्टा। ऑक्सीडाइजिंग एजेंट क्या होते हैं, जो दूसरे को ऑक्सीडाइज करे, खुद रिड्यूस करे, और खुद का रिडक्शन होता है gain of electron. Gain of electron की बात करता हूं तो इसके लिए निकालते हैं EAN। यस, EAN निकालूंगा कितना हो जाएगा, CO whole six can act as an oxidising agent, यानी कि मेरे पास वेनेडियम सचिन तिवारी वीसी यानी 23 और कार्बोनिल 6 होते हैं, छह दूनी बारह, आप ऐड करिए, यस आप ऐड करते हैं तो 35, 35 आता है, यानी कि एक इलेक्ट्रॉन इसे और चाहिए to get noble gas electronic configuration, और उस इलेक्ट्रॉन को वो एक्सेप्ट करके क्या कर लेगा, noble gas electronic configuration achieve कर लेगा। तो yes it can act as a oxidising agent. अच्छा बच्चों इसका केस डिस्कस कर लेते हैं, M N C O whole five, M N C O whole five, M N C O whole five, इन्होंने बोला कि ये डाइमराइज करता है। चलिए डाइमराइज करने से पहले ना हम देख लेते हैं कि अभी अगर हम इसको डाइमराइज नहीं कराते तो इसका EAN क्या आता है। इसका EAN आता है Mn 25 plus two into five that is a 25 plus two five जा 10 that is a 35। अगर ये डाइमराइज कर देता है, भाई डाइमराइज का मीन्स क्या हुआ, Mn Mn, एक बॉन्ड ये बना, एक बॉन्ड, एक दो और तीन चार पांच, तीन चार पांच, ये ऐसे बनते हैं C O C O C O C O C O.
ऐसे करके बन जाता है। चलो आओ अब निकालते हैं डाइमराइज कराने का फायदा क्या हुआ। चलो इसका निकालते हैं, डाइमराइज कराने से कुछ फायदा हुआ अभी या नहीं हुआ। आइए M N E A N निकालते हैं, 25 प्लस 5 कनेक्टेड है इस पे, तो 2 इंटू फाइव प्लस वन, क्यों? क्योंकि metal carbonyl metal metal bond बन गया, तो अगर मैं इसे ऐड करूं तो 36 हो गया। तो डाइमराइज कराने से क्या फायदा हुआ कि एक एटम यानी जो मेटल है उसका electronic configuration as a effective atomic number यानी कि 36 पहुंच गया, 36 पहुंच गया, यानी कि नोबेल गैस के बराबर पहुंच गया। इससे क्या होगा, इससे स्टेबिलिटी मिली उसे। ये ईएन ने हिंट दी कि ऐसे आप निकाल सकते हैं। चलिए भैया अब हम बात करते हैं क्वेश्चन और let's solve effective atomic number of metal ion in which the following complex is found to be equal to atomic number of krypton. चलिए बात करते हैं इसका, क्रिप्टन के बराबर किसका आएगा, क्रिप्टन यानी कि 36। अच्छा पीडी का एटॉमिक नंबर होता है 28 प्लस 18, तो that is a 46। ये तो EAN निकालने बैठूंगा तो इसका 46 वैसे ही नहीं आएगा। 46 प्लस अमोनिया कितने हैं, 6, 6। इसका ऑक्सीडेशन स्टेट कितना है, यहां पर अगर ऑक्सीडेशन स्टेट निकालूंगा तो ये आ जाएगा x प्लस सिक्स, नहीं x माइनस फोर, यानी कि x is equal to plus four आएगा, तो minus four plus six into two. Yes निकालिए कितना आएगा बच्चे, निकाल लीजिएगा आप। यस अगर हम इसका निकालते हैं बच्चों, चलो आओ हम रैंडमली इस पे जंप कर लिया हम, इसका अगर मैं इफेक्टिव एटॉमिक नंबर निकालता हूं तो ई ए एन, चलिए कोबाल्ट, कोबाल्ट के पास एटॉमिक नंबर 27। अच्छा C E N how many, भाई इसके पास 6 कोऑर्डिनेशन नंबर बन रहा है, भाई कोऑर्डिनेशन नंबर हमारे पास 6 है। अच्छा एक जो इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा, अगर मैं इसकी ऑक्सीडेशन, पहले तो मेरे को ऑक्सीडेशन स्टेट भी तो निकालनी है, इसकी अगर मैं ऑक्सीडेशन स्टेट की बात करता हूं तो x plus zero minus three is equal to zero, x minus three क्यों करा, क्योंकि Cl का माइनस वन होता है, तो ये हो जाएगा plus three, oxidation number plus three, यानी कि माइनस थ्री यहां लगाना है। और अगर मैं बात करता हूं तो प्लस टू इंटू सिक्स, क्योंकि इलेक्ट्रॉन भैया बाइडेंटेड लिगेंड है E N, E N is a bidentate ligand, और बाइडेंटेड लिगेंड जो होता है दो डोनर साइट्स होती हैं और एक डोनर साइट से दो इलेक्ट्रॉन डोनेट करता है, ठीक है। तो इस वजह से there is a six donor sites और सिक्स डोनर साइट्स की मल्टीप्लाई हमने सिक्स से कर दी है, तो आंसर आ जाएगा हमारे पास 24 प्लस छह दूनी बारह, दैट इज अ 36।
चलो इसका भी निकाल ही लेते हैं। क्रोमियम यानी कि ई ए एन निकालता हूं तो that is हमारे पास 24, और इसका ऑक्सीडेशन स्टेट अगर मैं निकालूं तो x minus one minus two is equal to zero, तो x is equal to plus three. कैसे? माइनस वन इसका, माइनस टू इसका, 24 और माइनस जो भी ऑक्सीडेशन स्टेट होती है उसको एज इट इज लिखते हैं 3, और यहां पर हमारे पास अगर हम निकालते हैं तो 5 क्रोम अमोनिया और एक Cl यानी कि प्लस सिक्स इंटू टू, आप इसे निकाल लीजिएगा, 6 में से 3 गया 21 और 12, 21 और 12 हमारे पास हो जाता है 33। निकाल लीजिए, हमारे आंसर मिल चुका है, आंसर मिल चुका है। आप लास्ट वाले का, अच्छा नहीं नहीं नहीं, लास्ट वाले का मैं निकालना बताता हूं। It is a very special case, NO is here, क्या है? NO is available here, yes Mn अगर हमें निकालना है, अगर Mn का ऑक्सीडेशन स्टेट यहां पर, अब देखो यहां NO as a plus है, यहां NO as a plus है। चलिए बच्चे अगर हम इसको निकालते हैं तो Mn का होता है हमारे पास EAN, that is a 25। अगर मैं ऑक्सीडेशन स्टेट यहां पर निकालूंगा, बच्चे सोचिए कैसे निकालेगा। एज ए यहां पर, सॉरी ऑक्सीडेशन स्टेट यहां पर NO को एज ए न्यूट्रल मान के चलिए, हमें प्लस नहीं मानना है। ऑक्सीडेशन स्टेट ये भी जीरो, ये भी जीरो, तो माइनस जीरो प्लस, अब यहां पर CO की वजह से two into two plus two into three, क्योंकि NO here donated the 3 electron, we have to consider this. तो यस आंसर निकालिए क्या आएगा, 25 प्लस 4 प्लस 6, आप सॉल्व करेंगे तो you will get the 35, तो the right answer is C. मिल तो गया था पहले ही, पर चलो ठीक है, ये मैंने एक टेबल सी बनाई थी, इसी में मेरे को फिलिंग करनी थी, तो इसको मैं अब छोड़ रहा हूं यहां पर, मैंने पीछे आपको कैलकुलेशन समझा दी है। Yes the right answer is this. Okay now yes, effective atomic number of chromium in this molecule, कितना बढ़िया क्वेश्चन है अगर हम देखते हैं तो। यस बच्चों कैसे निकालेंगे, chromium E A N, chromium 24, oxidation state निकालिए, x plus zero minus three is equal to zero, x is equal to plus three. आया समझ में? Cl यार minus one oxidation state show करता है, तो यानी कि माइनस थ्री प्लस क्या आएगा? यस जल्दी बताइए क्या आएगा, कितने, 6 लिगेंड्स है, टू इंटू सिक्स, जरा सम करिए 21 और छह दूनी बारह प्लस बारह, that is sum is equal to thirty three. क्या 33 ऑप्शन है? और क्रॉस चेक कर लेते हैं कि 33 सेटिस्फाई हो भी रहा है या नहीं हो रहा है। Yes the right answer is 33। अरे भैया कुछ समझ में आया? बस यहीं पर हुआ चैप्टर एंड। बस दो छोटे छोटे कॉन्सेप्ट थे, आज इसको हमने समझा। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा अरे एक कॉम्प्लेक्स तो रह गया एक क्वेश्चन, चलो आंसर दिख गया। चलिए एक क्वेश्चन और करते हैं, चलिए एक क्वेश्चन और करते हैं। ये क्वेश्चन है हमारे पास, एक कॉम्प्लेक्स है जो EAN rule फॉलो कर रहा है, मुझे x की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। चलो आयरन का एटॉमिक नंबर होता है EAN is equal to, इन्होंने बोला 36, क्योंकि EAN Sidgwick फॉलो कर रहा है तो 36 के आसपास, मतलब 36 ही मिलेगा क्योंकि आयरन का एटॉमिक नंबर 26 होता है। 36 is equal to 26 plus oxygen, मैं पहले बता oxidation state carbonyl compound, carbonyl वाले पार्ट में मेटल कार्बोनिल में ऑक्सीडेशन स्टेट 0 होता है, प्लस यहां पर x इंटू टू कर दो। अच्छा इसको सॉल्व करोगे तो क्या आएगा, 36 इधर आएगा, 10 इज इक्वल टू टू एक्स, और अगर x इज इक्वल टू निकालू तो 5, यानी how many metal carbonyl are present, that is a 5। Point clear हो गया, कितने हैं, 5। तो हमारे पास राइट आंसर क्या आ जाएगा, yes the right answer is 5। Point clear हो गया। चलिए come to the next one. अरे ये तो एंड हो गया। चलो बच्चों, तो यहीं तक ये दो थ्योरी थी, werner theory हमने पढ़ ली आज के लेक्चर में, और EAN rule पढ़ लिया हमने कि कैसे इफेक्टिव एटॉमिक नंबर हम निकालते हैं। तो आज का लेक्चर हम यहीं पर एंड करते हैं। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, आपको चीजें समझ में आ रही हैं, तो प्लीज लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब तो जरूर ही करिए। बिना सब्सक्राइब के काम नहीं चलेगा। कैसे पता चलेगा कि आपको चीजें समझ में आ रही हैं? ठीक है, एंड बहुत अच्छे से आप अपनी पढ़ाई करते रहिए, पढ़ते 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 रहिए, बिकॉज पढ़ाई ही एक ऐसा जरिया है जिसमें आप सक्सेस पा सकते हैं। चलिए guys, thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, नेक्स्ट सेशन में। Bye bye.